सभी को मेरा जय श्री कृष्ण। आज हम रंगोली से बनाएँगे, रेत से बनाएँगे रंगीला राजस्थान। राजस्थान का ये बहुत ही अच्छा सीनरी है। इसमें हम सबसे पहले आपको बनाना सिखाएँगे ऊँट। ऊँट बनाते समय एस शेप बनाया। एस शेप को इधर से नीचे से बंद किया। यहाँ पे हम कलर भर देंगे। तो ये ऊँट का ऊपर वाला हिस्सा हुआ, साइड वाला। कलर पतला पतला भरना है, उसे सफ़ाई दिखती है। इसको हल्का सा ऊपर किया और अब यहाँ पे हम नीचे साइड में बनाएँगे। देखिए पैर। अच्छे से देखिए पैर कैसे बनाने हैं और कम से कम 10-15 ऊँट बनाएँ, उसके बाद ही कलर पे प्रैक्टिस करें। ये देखिए, ये चार पैर हमारे रेडी है। अब हम बनाएँगे इसकी पूंछ पूंछ भी रेडी है। अब जो जो ज़रूरी पार्ट है उसका फेस बहुत इजी है। ये देखिए, इस तरीके से बन गया। तो ये इतना इजी है, हमको लगता है कि कैसे बनाया होगा। तो ये देखिए, अब हम आदमी बना रहे हैं, ऐसा गोल बनाया, उसके पैर बनाए, उसके बाद उसका मुँह बनाया, हाथ और उसके हाथ में लकड़ी या फिर रस्सी जो उसके गर्दन से अटैच हो। इसका प्रैक्टिस इसका प्रैक्टिस बता रही हूँ आपको कैसे करना है। ये देखिए, बारीक मोटा बारीक मोटा बारीक बारीक मोटा बारीक, ऐसे इसकी प्रैक्टिस करूँगी कम से कम पचास बार तो आपको एकदम बस ऐसे करे कि ऊँट का मुँह बन गया बस। बहुत आसान है, बस ये बारीक मोटा बारीक, ये इसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए हाथ में वो। हाँ इस तरीका वो देखो आप, जैसे मैंने आपको पहले दिन बताया था झाड़ बनाना, उसमें भी कैसा था, बारीक मोटा बारीक, वैसे ही इसमें भी है। और अब मैं आपको आदमी बनाना बता रही हूँ परफेक्टली। काफ़ी लोगों ने उस दिन बैठे हुए आदमी गलत किया था। बहुत आसान है, यू शेप बनाना है, पैर बनाना है इस तरीके से उसके बैठे हुआ है ऊँट पे, हाथ और ये डंडी, बन गया आदमी, ठीक है। ऐसे ही बनाना सफाई से सारे लोग। और ये नीचे ऊँट रहेगा हमारा, ऊपर आदमी बैठा है। तीसरा पॉइंट है हमारा, अब ऊँट देखा, आदमी देखा, आप कुछ डोली बनाएँगे या सेंटर में ऐसे डोली लेके जा रहे लोग, ऐसा बता सकते हैं। तो ये देखिए, ऐसा बॉक्स रेक्टेंगल बनाया, उसके ऊपर ऐसा गोल बनाया और एक छोटा डॉट, इन सबको कलर कर दिया, फिनिश, हमारी डोली खत्म। तो ये सब चीज़ों की कम से कम पाँच पाँच सात सात बार प्रैक्टिस करेंगे तभी कलर करेंगे। और कलर शेड वही इस्तेमाल होंगे जो हमने नाइन्थ डे के क्लास में सीखे थे परफेक्टली। अगर आपको मुश्किल हो रही है वो कलर को याद करने में तो आप नाइन्थ डे का क्लास का वीडियो देखना, उसमें मैंने एक एक चीज़ बताई थी, येलो, फिर लाइट येलो, फिर डार्क येलो कैसे किया, ऑरेंज मिला के, फिर उसके अंदर थोड़ा थोड़ा ऑरेंज मिलाते गए, फिर थोड़ा थोड़ा रेड मिलाया, फिर थोड़ा पर्पल, ऐसे कंटिन्यू में हमको शेड बनाना है। उसमें मैंने आपको एकदम परफेक्टली धीरे धीरे सिखाया था। रोज़ रोज़ वो बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएँगी। तो मैंने आज सिंपली बता दिया आपको कि ऐसे पर्पल मिला के कर दिया, थोड़ा सा अभी डार्क करने के लिए इसमें ब्लैक और रेड मिलाएँगे तो वो और डार्क हो जाएगा। ब्राउनिश कलर करेंगे लास्ट में। ये कलर शेड्स की डिटेल आपको नाइन्थ नंबर के वीडियो में, नाइन्थ डे के वीडियो में मिल जाएगी। देखिए इस टाइप से हम उसको शेड में थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो, यानी ज़्यादा लाइट शेड, थोड़ा डार्क शेड, थोड़ा सा कम, बट ऐसे पट्टे मत दिखने देना कि जैसे अलग अलग से एकदम एग्जैक्ट लाइंस, वैसे नहीं देखने देना, थोड़ा सा मिसमैच ऊपर नीचे होने दो, मिक्स होने दो सारों को। अब देखिए हमारा हमेशा वाला कौन सा कलर है, ब्लैक एंड रेड को अच्छे से छान लिया और अब उससे हम डिज़ाइन बना रहे हैं। हमने जैसे घर के समय डिज़ाइन बनाई थी नीचे बेस में, वही डिज़ाइन बना रहे हैं नीचे साइड में। और सी पहले ब्लैक कलर ब्राउन कलर से लकड़ियाँ जैसे बना दी। अब उसमें जो ऊपर वाला कलर रहेगा हमारा फर्स्ट कलर जो है वो यूज़ किया है थोड़ा सा, और वो उससे छोटी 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 लाइंस बनाई, तो इससे थोड़ा सा लगता है रेगिस्तान लगता है। अब चाँद सॉरी सूरज बताएँगे, ढलता सूरज शाम का समय बताया है, तो येलो कलर से डायरेक्ट कलर भरा, उसके बाद में उसके ऊपर रख दी हमने ढक्कन, और जो कलर नीचे भरा था वही कलर छलनी में लेके इस टाइप से बनाया। मैंने पहले भी आपको परफेक्ट चाँद बनाने का तरीका बताया था, वही तरीका आज इस्तेमाल किया है। काफ़ी लोगों के चाँद कल बहुत बेकार दिख रहे थे, तो इसलिए मैं आज ये वापस से बता रही हूँ आपको। अब हम जो सीखे ऊँट वो बनाएँगे। एस शेप बनाया, एस शेप को हम फील करेंगे। ऊँट की प्रैक्टिस करने के बाद ही कलरिंग का काम करेंगे, पहले नहीं करेंगे कलरिंग का काम, क्योंकि उससे क्या होगा, आपका ऊँट अच्छा नहीं बनेगा। तो ऊँट बनाने की पहले प्रैक्टिस करो, पंद्रह बीस जितने ऊँट बनाओ और फिर जाके हमारे ऊँट बनेंगे। ठीक है, मेरी आज छोटी है, बड़ी वाली भी है मेरे पास कुछ उसके अंदर फोटोज़, वो चेक करना आप। आप पाँच ऊँट सात ऊँट की भी रंगोली बना सकते हो। आपको शेड चेंज करना है तो आप ब्लू शेड्स भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इस टाइप से देखो हमारा पहला ऊँट रेडी है। बीच वाला ऊँट जो है वो डोली का है, वो मैं बाद में बनाऊंगी, उससे पहले हम साइड वाला व्यू। ऐसे थोड़ा लंबा जगह रहती थी तो हम पांच बना लेते थे, और लंबी जगह रहेंगी तो हम सात ऊँट बना सकते हैं, या फिर दो ऊँट बना सकते हैं, एक ट्री बना सकते हैं। वो आपकी मर्जी है कि आप क्या यूज़ कर रहे हो। कोई उसके अंदर बैलगाड़ी बनाएगा, उसके साथ ऊँट भी बना सकते हैं, यानी डिपेंड करता है कि आपको क्या बनाना है, आपका व्यू क्या है, तो अलग-अलग है। बट आज का मोटो क्या था, आदमी ढंग से बनाना, ऊँट ढंग से बनाना सीखा और डोली, ये सबकी प्रैक्टिस, और फिर ये वाला जो हमारा बनाया है हमने आज, जो पेंटिंग बनाई है, जो पोस्टर बनाया है, उसका फ़ोटो। तो सारे जन प्रैक्टिस करके ही सारे फ़ोटो भेजेंगे और कृपया करके सिर्फ चार से पाँच ही फ़ोटो भेजिए, तभी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँगी। और कोई भी डिफ़िकल्टी बाद में आ रही है तो आप मुझे यूट्यूब पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूँगी। ठीक है। और अभी हम तीसरा राउंड बना रहे हैं, उससे पहले काफ़ी लोग मुझे पूछ रहे हैं कि मैम ये आपकी कौन सी वाली रंगोली है, आप कब तक क्लास लोगे, हम क्लास में क्या सीखेंगे। तो हम क्लास अभी एक महीने का ले रहे हैं, हम रोज़ अलग अलग टाइप्स के पोस्टर सीख ही रहे हैं। उसमें कोई दिक्कत जाए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और आपको मेरे सारे जूने वीडियो देखनी है तो आप रंगोली क्लास करके सर्च करोगे Dr.Nikita Agrawal तो आपको वो मिल जाएंगे चैनल पे, या आप मुझे मैसेज करके बोल सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं कि मुझे ये वीडियो देखना है, मैं आपको वो बता दूंगी कि उसका लिंक क्या है। ये देखिए, अब मेरे से मैंने अभी अच्छा नहीं दिख रहा ना, तो हमने इसके ऊपर वही कलर यूज़ कर लिया और फिर हमने देखिए मैं आपको अभी करके बताती हूँ। देखिए यहाँ पे ऐसा अच्छा दिख रहा है क्या, ये इतना गंदा पंछी बनाया नहीं, तो फिर हम इसको करेक्ट करेंगे। वो बहुत लोगों के करेक्शंस नहीं होते, इसलिए मैं ये वापस बता रही हूँ। ठीक है, ये डार्क कलर हो गया, ये वो कलर है क्या नहीं। फिर दूसरा शेड जो हमने यूज़ किया था ऊपर वो बचा के रखा था ना, तो देखिए अभी हमने यहाँ भर दिया। अब दिख रहा है कि आपको कि ऐसा कोई धब्बा नहीं। तो इस टाइप से आपको हमेशा कलर शेड्स इस्तेमाल करते समय उसको बचा के रखना है और फिर इसका इस्तेमाल करना है। अगर रंगोली अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक बटन तो दबा देना, और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी रंगोली देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। आपको सबसे पहले देखनी है रंगोली तो बेल आइकन को क्लिक करना। ये रंगोली अच्छी लगी तो फिर हम नेक्स्ट रंगोली भी सीखेंगे बहुत अच्छे तरीके से। तो फिर नेक्स्ट रंगोली के लिए मिलेंगे जल्दी ही, तब तक के लिए सबको मेरा जय श्री कृष्णा। कल मिलेंगे चार बजे। बाय।